नमस्कार, NEWS PR देख रहे हैं, मैं हूँ प्रीति। बिहार में पंचायत चुनाव संपन्न होते ही अब बिहार विधान परिषद के चुनाव की तैयारियाँ बढ़नी शुरू हो गई है। सभी की निगाहें अब सत्ताधारी दल यानी कि एनडीए पर टिकी हुई है। एनडीए के जेडीयू ने भी अपनी बढ़त बनाने की जुगाड़ में लग चुका है और सूत्रों के हवाले से ये भी खबर मिली है कि जेडीयू और बीजेपी की एक बैठक भी हो चुकी है सीटों के बंटवारे को लेकर के। आपको बता दें कि वहीं बाकी छोटी-मोटी जो पार्टियाँ हैं एनडीए गठबंधन में, वो भी काफी आशावान बैठे हुए हैं। आपको जानकारी दे दें कि बिहार विधान परिषद का चुनाव पिछले साल ही हो जाना था, लेकिन कोरोना संक्रमण की वजह से बिहार पंचायत चुनाव टलता गया। तो बिहार विधान परिषद के तारीखों की भी जो डेट थे वो भी आगे खिसकते चलने शुरू हो गए। लेकिन अब बिहार विधान परिषद के चुनाव की तैयारियाँ तेज हो चुकी है और बीजेपी जेडीयू ने एक बैठक भी की है। सूत्रों के हवाले से ये जानकारी मिली है। आपको बता दें कि पिछला चुनाव बिहार विधान परिषद का 2015 में हुआ था। उस वक्त बीजेपी को सबसे अधिक सीटें यानी कि 11 सीटें मिली थी, जेडीयू को 5 सीटें मिली थी, वहीं लोजपा को एक सीट मिली थी। लेकिन अब हाल की परिस्थिति बिल्कुल ही बदल चुकी है। उस वक्त बीजेपी, रालोसपा और लोजपा एक साथ थी, लेकिन अब जेडीयू अपनी सीट बढ़ाने की मांग कर रहा है। ऐसे में बीजेपी और जेडीयू के बीच में एक बैठक भी हुई है। ये खबर सूत्रों के हवाले से मिली है कि जहाँ जेडीयू अपनी ज्यादा सीटों की मांग कर रहा है, वहीं बीजेपी भी अपनी बढ़त बनाए रखने की मांग कर रहा है। आपको बता दें कि जेडीयू का दावा इस आधार पर है कि उसके पाँच उम्मीदवार जीते थे। उस चुनाव में जीत राजद के तीन और कांग्रेस के एक विधायक विधान पार्षद जेडीयू में शामिल थे। यह संख्या नौ हुई। ऐसे में जेडीयू का दावा 24 में से आधी यानी 12 सीटों पर है। इधर एनडीए में शामिल जीतन राम मांझी की पार्टी हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा और मुकेश सहनी की पार्टी वीआईपी भी कुछ सीटों की मांग कर सकती है। इधर केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस की पार्टी राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी भी एनडीए के साथ ही है। बताया जा रहा है कि चुनाव के लिए सीटों के बंटवारे को लेकर के जेडीयू और बीजेपी के नेताओं में एक बीच में एक दौर में बातचीत भी हो चुकी है। सूत्र बताते हैं कि सीटों के बंटवारे को लेकर के कहीं कोई किचकिच नहीं है। सूत्र तो यहाँ तक कहते हैं कि सभी घटक दलों की सहमति से ही सीटों का बंटवारा होगा। आपको बता दें कि बिहार विधान परिषद के तारीखों का अभी ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन इसकी तैयारियाँ बेहद ही तेज हो गई है। बीजेपी और जेडीयू नेताओं के बीच में बैठक भी हो चुकी है कि कौन किन सीटों पर चुनाव लड़ेगा। हालाँकि गठबंधन में कोई किचकिच नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं ये पेच अटक सकता है, क्योंकि गठबंधन में काफी अन्य दल भी शामिल हैं, जिनमें बीजेपी और जेडीयू के अलावा भी हम, राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी ये भी शामिल है, मुकेश सहनी की पार्टी वीआईपी भी शामिल है। ऐसे में सीटों के बंटवारे को लेकर के कहीं कुछ अटकलें जो है वो ज़रूर लगाई जा सकती है। हालांकि इस पर अभी कोई आधिकारिक तौर पर पुष्टि नहीं की गई है कि कौन कितनी सीटों पर विधान परिषद की चुनाव को लड़ेगा। इन सारी तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहे NEWS PR के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। धन्यवाद।